हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? Om Kleem Krishnaya Namaha. आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसे चमत्कारी मंत्र के बारे में जिसका जाप करने से, जिसको सुनने से ही, अगर आप जाप नहीं भी करते, सिर्फ सुनते हो, सुनने से ही आपकी Wishes पूरी होने लग जाएंगी, आपकी मनोकामनाएं पूरी होने लग जाएंगी। इतना महाचमत्कारी मंत्र है ये। ये मंत्र है ग्रीन तारा मंत्र। ग्रीन तारा मंत्र तिब्बत में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय है, बहुत ज़्यादा माना जाता है। जो ग्रीन तारा गॉडेस होती हैं, कहा जाता है कि ग्रीन तारा गॉडेस एक बहुत ही ख़ास बात मानी गई है कि मंत्र को सुनते टाइम जो भी हम कुछ सोच रहे होंगे, ग्रीन तारा गॉडेस जो होती हैं उस चीज़ को रियलिटी में कन्वर्ट करने लग जाती हैं। अगर मंत्र को सुनते टाइम आप ये सोच रहे हो कि मैं बहुत रिच होती जा रही हूँ या मैं बहुत रिच होता जा रहा हूँ, तो ग्रीन तारा गॉडेस क्या करती हैं, उस चीज़ को रियलिटी में कन्वर्ट करती हैं, उस चीज़ को हमारे जीवन में सच्चाई में बदलती हैं। तो इसीलिए आप इस मंत्र को सुनेंगे, और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं इसके, सारे मैं आपको बताऊंगी। पहले मैं आपको बताती हूँ कि ग्रीन तारा मंत्र आया कहाँ से है, ग्रीन तारा देवी है कौन। ग्रीन तारा जो देवी हैं वो तिब्बत में बहुत ज़्यादा मानी गई हैं, तिब्बत की देवी हैं, जिन्हें संस्कृत में श्याम तारा कहा जाता है और तिब्बती भाषा में सग्रोल लजंग कहा गया है। तिब्बत में माना जाता है कि ग्रीन तारा महाशक्ति ने नेपाली राजकुमारी के रूप में अवतार लिया था। तो तिब्बत में तारा महाशक्ति देवी हैं जिनके रंगों के अनुसार देवी के 21 रूप हैं, जिनमें से ग्रीन तारा देवी को मूल तारा माना जाता है। इन 21 रूपों में से देवी तारा के दो रूप तिब्बती लोगों के बीच विशेष रूप से लोकप्रिय हैं। पहला है वाइट तारा, जिन्हें करुणा और लंबे जीवन से जुड़ा माना गया है, और दूसरी है ग्रीन तारा, जो जीवन की विभिन्न गतिविधि और आरोग्य सुख संपत्ति को देने वाली मानी गई है। तो ग्रीन तारा गॉडेस बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चमत्कारी प्रभाव देती हैं, बहुत ज़्यादा ग्रीन तारा मंत्र बहुत ज़्यादा चमत्कारी माना गया है। वैसे देखा गया है नॉर्मली कि जो बौद्ध गुरु हैं वो अपनी आराधना, मंत्र विधि वगैरह को गुप्त रखते हैं, लेकिन अभी कोरोना महामारी में बौद्ध गुरु दलाई लामा ने ग्रीन तारा मंत्र को सार्वजनिक किया है। दलाई लामा ने बताए हैं ग्रीन तारा मंत्र के इतने सारे बेनिफिट्स बताए हैं, क्योंकि वो ये सब चीज़ें वो प्रैक्टिस कर चुके हैं, तो उनको पता है कि ग्रीन तारा मंत्र के कितने सारे बेनिफिट्स हैं। तो इसको ज़रूर सुनिए। ग्रीन तारा मंत्र बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। इस मंत्र का जाप बहुत ही प्रभावशाली और बहुत ही जल्दी फल देने वाला माना गया है। इसके जाप से नहीं बल्कि सिर्फ इसको सुनने से ही आपको इसके प्रभाव दिखने लग जाएगा। आपको सेवन डेज़ के अंदर अंदर इसके रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे। इतना ज़्यादा चमत्कारी है ये।
जो तिब्बती धर्म गुरु हैं उन्होंने बताया है कि यह मंत्र आरोग्य प्रदान करने वाला है और इस मंत्र के बारे में कहा जाता है कि इसका अगर हम नियमित रूप से इसको सुनेंगे तो कोई इंसान अगर काफ़ी लंबे टाइम से बीमार है तो उसको अगर उसको दवाइयाँ नहीं लग रही, दवाइयाँ दवाइयाँ लगनी शुरू हो जाएंगी और ट्रीटमेंट के साथ साथ अगर आप डेली इस मंत्र को उस बीमार व्यक्ति को सुनाएंगे तो वो रिकवर करने लग जाएगा, बहुत जल्दी वो रिकवर होने लग जाएगा। तो ये मंत्र सभी मनोकामनाओं को पूरा करने वाला माना जाता है, ज़िंदगी में आने वाली सभी कठिनाइयों को और बाधाओं को दूर करता है। आप इस मंत्र को अगर डेली सुनोगे, अगर सिर्फ रात को ही सुन लोगे सोने से पहले टेन मिनट सुन लिया, ग्रीन तारा मंत्र आपको ईजिली इसकी ऑडियो मिल जाएगी। ओम तारे तू तारे तोरे सोहा, ओम तारे तू तारे तोरे सोहा, ये होता है ग्रीन तारा मंत्र। तो इसको आप इसकी ऑडियो ही सुन लोगे अगर रात को सोने से पहले टेन मिनट्स, तो आप देखोगे कि लाइफ में इतने पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, लाइफ में इतने इतनी अच्छी चीज़ें हो रही हैं, सारी प्रॉब्लम दूर हो रही है, Wishes पूरी होने लग गई हैं। अगर घर में झगड़े रहते हैं तो घर के झगड़े कलेश दूर होंगे, मतलब पॉजिटिव एनर्जी से जीवन भर जाता है। ये माना जाता है इससे कि जीवन में खुशहाली आ जाती है और बहुत पॉजिटिव एनर्जीज अट्रैक्ट होंगी आपके घर में, आपकी लाइफ में, आपके फैमिली मेम्बर्स की लाइफ में बहुत ज़्यादा बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जीज अट्रैक्ट होंगी। और एक चीज़ है कि ये मानी गई है कि अगर हम मंत्रों को सुनते टाइम जो चीज़ हम सोच रहे होते हैं वो चीज़ रियलिटी में बनने लग जाती है, वो चीज़ हमारे लाइफ में होने लग जाती है। तो इसीलिए मंत्र को सुनते टाइम आपने वही सोचना है जो आप अपने जीवन में पाना चाहते हो, जो भी आपकी Wish है जिसे आप पूरा करवाना चाहते हो, तो वही आपने सोचना है मंत्र जाप करते टाइम। मंत्र को सुनते टाइम आप आइज़ क्लोज़ करिए, ऑडियो चला लीजिए मंत्र की, और आप, आपके माइंड में वही चीज़ें चल रही होनी चाहिए जो आप पाना चाहते हो, जैसे कि आपको वो सब मिल रहा है, आप बहुत खुश फील कर रहे हो क्योंकि वो चीज़ें आपको सब मिल रही हैं। तो ऐसी पॉजिटिविटी के साथ आप सुनोगे, विद इन सेवन डेज़ आपको इसके रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे। इतना ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आपको डर रहता है, किसी भी चीज़ का डर रहता है, जैसे कई लोगों को बीमार होने से डर लगता है, कई लोगों को पैसा खोने का डर होता है, कई लोगों को कोई रिलेशनशिप खोने का डर होता है, तो किसी भी तरीके का अगर डर है, कई लोगों को जॉब चले जाने का डर होता है, हमेशा डर में जीते हैं वो, इनसिक्योरिटी, तो ये सारी चीज़ें इस मंत्र को सुनने से ही दूर हो जाएंगी। अगर आपके माइंड में डाउट है, अब कई लोग होते हैं ना पहले डाउट लेके बैठ जाते हैं कि नहीं होता कुछ, इन चीज़ों से नहीं होता, तो उनका होता ही नहीं है काम। इसीलिए हमेशा पॉजिटिव माइंड के साथ सुनिए। हमें जब भी आप सुनेंगे, आप हमेशा आपके माइंड में पॉजिटिव चीज़ें चल रही होंगी, तो बहुत जल्दी आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर पहले डाउट रखोगे तो फिर कहाँ से काम होगा। अपने ऊपर, अपने ऊपर फेथ होना चाहिए, आपको मंत्रों के ऊपर फेथ होना चाहिए, आपको भगवान के ऊपर फेथ होना चाहिए, तो ही काम बनेंगे। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। विद इन सेवन डेज़ में आपको इसके रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे अगर पूरे पॉजिटिव माइंड के साथ, कंसंट्रेशन के साथ सुनोगे, ठीक है। तो ये ज़रूर करिए। I hope आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.